दुनिया में कई सापो को आपने देखा होगा, कई सापो के बारे में आप जानते भी होगे, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे सापो के बारे में बात करने वाला हूँ, जो साप दुनिया के सबसे जैरी ले और खतरनाक सांप है, इन में से कुछ सापो का जहर इतना खतनाक होता है कि आदमी कुछी मिनिटों में मर सकता है ताइपन साप औस्ट्रिया में पाये जाने वाला दूसरा सबसे विसेला सांप है ताइपन साप का रंग अफरिका के ब्लेक मंबा की तरह होता है और इसका जहर इतना खतनाक होता है कि इसके एक बार में छोड़े गए जहर से कम से कम 12 आजा सूर की मुथ हो सकती है टाइपन साप के जहर में नियो टॉक्सिक जहर होता है जो सिकार के सरी में खुन को जमा देता है नमन नाइन ब्लेक मामबा ब्लेक मामबा अफरिका में पाये जैने वाला सबसे लंबा, तेज और जैरीला साप माना जाता है ब्लेक मामबा के लंबाई लगबग चौथा फिर तक होती है और यह 20 किलमेडर प्रति गंटे की रबतार से भाग सकता है ब्लेक मामबा परिस्तितिक अनुसार अपना रंग बदल सकता है यह इतना आक्रमक होता है कि कुछी सेकंड में यह लगातार कही बार काट सकता है काटने के 15 मिनिट से लेकर 3 गंटे के अंदर इंसान की मौत हो जाती है एंटी वेने बनने से पूर्व इसका काटा कोई भी इंसान बच नहीं सकता था नमर एट टाइगर स्नेक टाइगर साप वस्ट्यर में पाये जाने वाला बहुती ज्यादा विसेला साप है टाइगर साप में नीडो टॉक्सिक जहर होता है जिसे से सिकार की 30 मिनिट से 24 गंटे के अंदर मौत हो जाती है टाइगर साप इंसानों को लिए ज्यादा खतनाक नहीं होते है क्योंकि इंसानों को देखकर या भाग जाते है टाइगर साप तभी काटता है जब उसको भागने की कोई जगर नहीं होता है या सिकार को 3 मिटर की दूरी से लपक कर काटने की समता रखता है फिलिपनी कोबरा के काटने के बाद इंसान 30 मिनिट के अंदर मर सकता है इसके ज़र के मुख्यों लक्षन तेजी से सीर चक्राना, सीर दर्द होना, अत्यदिक उल्टी होना और सास लेने से परिशानी आदी होते है नमर 6, स्वास कैल्ड वाइपर वाइपर लगबग पुड़ी संसार में पाए जाते है यह दर्दी पर पाए जाने वाले सबसे जहरीली और खतरनाक सापों में से एक है लेकिन वाइपर की सबसे जहरीली प्रजाती स्वास कैल्ड वाइपर बारत, चीन और सावत-इस टिस्ट्रिया में पाई जाती है स्वास कैल्ड वाइपर लंबाई में छोटा होता है लेकिन अपनी गुस्यल, चीड़ चीड़ी और अत्यन्त आकर्पनक प्रवती और इसकी घातक जहर सकती इसे बहुत खतरनाक बना देती है भारत में सालाना यह लगबग 5,000 मौतों के लिए जिमित्दार है नमबर फाइव, डेट एडर डेट एडर साप और न्यू गिनि में पाये जाने वाला बहुती खतरनाक साप है डेट एडर की खास बात यह है कि यह ज्यादातर सापों का ही सिकार करता है एडर साप बहुत तेजी से हमला करता है डेट एडर साप 40 से लेकर 100 मिलिग्राम जहर सिकार के सरीन में छोड़ता है और यह 13 सेकंड में ही दोबारा हमला करने की समता रखता है डेट एडर सापों में नियो टॉक्सिक जहर होता है जिसकी वज़े से 6 गंते के कम समय में मौत हो सकती है डेटल साप उतरी अमरिका में पाए जाने वाला सबस्य जैदिला और खतरनाक साम्प है डेटल साप अपने पूछ के आकरी सीरे पर बने चल्लो के कारण आसानी से पैचाना जा सकता है रैटल साप जब अपने पुझ को हिलाता है तो यह चल्ले जुन-जुनों की तरह आवाज करते है रैटल साप की विशिस्ता यह है कि इनके छोटे बच्चे बेहत खतनाक और वैसक साप से ज्यादा जैरीले होते है रैटल सापों के सरीन में होमो टॉक्सिक जहर पाया जाता है जो के इनसानों के सरीन में मानव उत्तक को खत्म कर देता है रैटल साप के काटने के 10 मिनिट के अंदर एंटीडोट लेने पर बचने के कुछ हद तक चांस होते है इस्टन ब्राउन स्नेक इस्टन ब्राउन साप औस्टेला में पाये जाने वाला सबसे खतनाक और जैरिला साप होता है इस्टन ब्राउन साप का जहर इतना जैरिला होता है कि इसके जहर का 14,000 वा हिस्सा भी किसी इंसान की जान ले सकता है यह साप उस्टेला के भीडबार इलाकों के पास ज्यादा पाया जाता है इस्टर्म डाउन साप का छोटा सा बच्चा भी किसी इंसान की जान ले सकता है इनलेंड टाइपण इनलेंड टाइपण धर्ति पर पाये जाने वाले सापों में सबसे खतनाक और जहिरीला साप माना जाता है इनलेंड टाइपण साप के एक डंग से व्यक्ति के सरीन में कम से कम 110 मिलिग्राम जहर जाता है क्या आपको पता है कि 110 मिलिग्राम जहर से 100 व्यक्ति और 2,50,000 चुहे तक मार सकते हैं ताइपन का जहर रैटल साप से 10 गुना और सामने सापों से 50 गुना ज्यादा खतनाक होता है पीडबाड से दूर सांत वाताय में रहना पसंद करते हैं इसलिए इनलेंड ताइपन द्वारा लोगों को काटने का मामला आज तक सामने नहीं आया है नमर वन समुद्री साप दुन्या का सबसे जहरीला समुद्री साप साउथ इस्ट एस्या और नॉर्थन वस्टिला में पाया जाता है इस साप इतने खतनाक और जहरीले होते है कि इसके 110 मिलिग्राम जर्ज से लग बग 1000 इनसानों की मौत हो सकती है इस साप समुद्र में पाये जाते हैं जिसकी वज़र से इनसानों को इनसे कम खत्रा होता है इन सापों का सिकार अधिकतर मसुवारे बनते ही जब उनके जान में फस जाते गलती से मसुवारे इनका सिकार हो जाते ही